तो गाइस ATK बसेस North East United FC जो खेला जाएगा 27 जानूरी को ATK का Home Ground Salt Lake Stadium पर तो ISL का इतिहास में इन दोनों टीमों का Records क्या है और क्या है इन दोनों टीमों का Head to Head Records तो कई सरे बात हैं इस वीडियो में डिसकस करने वाले है और मैं आप लोगों से रिकॉमेंट करूँगा कि आप लोग इस वीडियो को लास तक जरूर देखे तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं तो guys two time champions ATK और Highlanders जबी भी एक दूसरे के साथ आमने सामने भीरता है तो 70% मैचों में हमें एक तरफा मुकाबला देखने को मिलता है जहां हर बार बाजी मर जाता है ATK लेकिन भाई North East United FC भी ATK को करारा टकर देती है और कईने कई इन दोनों टीमों के बीच एक छोटा सा rivalry भी है और season 6 में ये दोनों टीमें जब आखरी बर गूहर्टी में आमने सामने भीरे थे तब तीन शूने का एक बड़ा मारजन से ATK ने जीत हासिल किया था जहां ATK ने season 6 में North East United FC का unbeaten records को तोरा था तो गाईस ISL का इतिहास में इन दोनों टीमों का all head to head records कहे चलिए full details के साथ देख लेते है तो इन दोनों टीमों के बीच ISL का इतिहास में अभी तक total 11 मैचे स्खेला गाया है जहां 6 मैच में जीत हासिल किया ATK और 3 मैच में जीत हासिल किया North East United FC और 2 मैच ड्रॉ में समप्थ हुआ वो ही अगर score sheet के बारे में बात की जाए तो North East United FC ने लगाया है 5 गोल और ATK ने दागे है 11 गोल और अगर इन 11 मैचों में से दोनों टीमों का उइनिंग परसेंटिस देखा जाए तो North East United FC का उइनिंग परसेंटिस है 27% और ATK का उनिंग परसेंटिस है 54% और आप देखते हैं कि 27 जानूरी 2020 में कौन जीतते हैं एतिके ये फिर नॉर्थ इस्टोनेट एड़ सी तो वाइस अपने फेवरिट टीम का प्रोडिक्शन आप खूद टैग कीजिए और कॉमेंट सेक्शन पर वताइए कि इस मैच में कौन जीतने वाले ही तो आज के लिए इस वीडियो में वास इतना है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी-जल्दी चैनल को सबस्क्राइब करके साथ मेचुरी बेल आईकन को भी प्रेस करके रखना इसके लावा आप लोग मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो Instagram स्टोरी पर भी में छोटा-छोटा अपडेट पोस्ट करता हूँ तो Instagram पर भी मुझे फॉलो जरूर कर लेना मेरा Instagram ID का लिंक आपको description box पर मिल जाएगा तो फिट मिलंगे अगले एक नए और interesting वीडियो के साथ और तब तक के लिए बाई बाई